Good evening students, कैसे हैं आप लोग? वेल, बहुत बढ़िया होंगे, I hope so. सो आज हम नया लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं, नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं बच्चों, जिसका नाम है करंट Electricity. करंट Electricity या फिर केवल Electricity बोलो, या फिर बहुत लोग electric current भी बोलते हैं। Electric current स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये हमारे सिलेबस का चैप्टर नंबर फोर है। हालांकि पहले का सिलेबस देखा जाए तो फर्स्ट चैप्टर यही आता था, करंट Electricity. अब इसको चैप्टर नंबर फोर पर रख दिया गया है। फोर नंबर चैप्टर है ये हमारा करंट Electricity, और इसका आज पहला लेक्चर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बच्चों। तो स्टार्ट करें, are you ready? Okay. तो लेक्चर वन में करंट Electricity हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग करंट Electricity के बारे में कुछ चर्चा कर लें। करंट Electricity मतलब केवल Electricity बोलो, करंट होता क्या है? तो जो हम लोग करंट से क्या दिमाग में क्या आता है, सबसे पहली बात करंट नाम सुनकर दिमाग में क्या आता है? तो करंट नाम सुनकर दिमाग में हमारे यही आता है जो लाइट हमारे घरों में आती है, बिजली आती है, वही दिमाग में आता है। करंट मतलब बिजली। तो बिजली होता क्या है बच्चों? तो बिजली होता है the rate of flow of charge with respect to time is called current. Current का वेरी सिंपल डेफिनेशन है, तुम देख सकते हो, the rate of flow of charge with respect to time. Charge flow कर रहा है, Charge को Q से लिखते हैं, उसका रेट निकाल दीजिए टाइम के रेस्पेक्ट में, इसी को करंट बोलते हैं, I से लिखते हैं इसको, यही आपका करंट है। अब हो गया कंफ्यूजन कि Q क्या है, तो Q हम बता रहे हैं Charge है, और टाइम समय है, T हमारा समय है, बट Q by T लिख दिए तो सर फील नहीं आया वो कि Q कहां से आ गया, Q का क्या मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो पहले देखो, अब जो है इस Q by T charge क्यों फ्लो करता है, तो किसी भी कंडक्टर के, कंडक्टर यानी तार में फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं मेटल्स में, उसको हम लोग बैटरी से जोड़ते हैं, सेल से। अब लीजिए बैटरी क्या है, सब सुने हैं, सब जानते हैं बैटरी क्या है, बट कोई बोल दे आपको कि बैटरी का डेफिनेशन बताइए तो आप नहीं बता पाइएगा। बैटरी जानते हैं कि आप क्या है, बैटरी से काम क्या होता है ये भी आप जानते हैं, कहाँ मिलता है सब जानते हैं, लेकिन इसको डिफाइन नहीं कर पाएगा।
तो किसी कंडक्टर के अक्रॉस किसी रेजिस्टेंस के, अब लीजिए रेजिस्टेंस नया टर्म, इनके इनको यदि बैटरी से जोड़ दिया जाए तो Charge का फ्लो होता है, और उसी Charge का फ्लो का आप रेट निकाल दीजिए समय के टर्म में, तो उसको हम लोग करंट बोलते हैं। बट ऐसे स्टार्ट करना अच्छा नहीं होगा, इसलिए सबसे पहले हम लोग Charge का फ्लो हो रहा है ना, सबसे पहले Charge को हम लोग पढ़ेंगे कि Charge क्या चीज होता है। ओके, तो किसी भी तरीके को, किसी भी चीज को तरीके से पढ़ना चाहिए, ढंग से। Charge का फ्लो होता है उसको करंट बोलते हैं। तो सबसे पहले हमारी जिम्मेवारी है कि Charge पढ़ें। तो आज का लेक्चर हमारा टोटली Charge के ऊपर होगा बच्चों। Charge क्या है, कैसे आता है, कहां कहां पाए जाते हैं Charge, कितने प्रकार के होते हैं, Charge आपको कहां मिलेगा, यदि किसी बॉडी को Charge करना होगा तो बॉडी के को क्या करेंगे कि Charge हो जाएगा। तो इन सब चीजों को हम लोग आज डिटेल में देखने वाले हैं बच्चों। तो हेडिंग डाल लो, Charge and its properties. आज का हमारा लेक्चर होगा Charge और उसके प्रॉपर्टीज के बारे में। हो सकता है आज ये लेक्चर Charge के बारे में पूरा ना हो पाए, तो अगला लेक्चर भी Charge के बारे में हो सकता है। ठीक है, देखते हैं, ट्राई करते हैं किसी लेक्चर में Charge हमारा कवर हो जाए। तो मिटा दे इसको। तो आज हमारा लेक्चर जाएगा बच्चों Charge के ऊपर, उसके बाद में हम लोग करंट Electricity पढ़ेंगे। नाम है करंट Electricity. और करंट Electricity बच्चों इसमें लगभग पूरे जितना लेक्चर होगा उसमें एक या दो, दो लेक्चर होगा। पूरा चैप्टर जब तक खत्म हो जाए एक या दो लेक्चर। बाकी चीज में हम लोग Charge पढ़ेंगे, कूलम लॉ फोर्स पढ़ेंगे, पावर पढ़ेंगे, रेजिस्टेंस पढ़ेंगे, इन्हीं सब चीज को पढ़ेंगे। करंट नाम का चैप्टर है बट करंट उतना पढ़ा नहीं जाता है, लेकिन फिर भी जो है सो है। तो आज का हमारा हेडिंग होगा charge and its properties. Charge और उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है। तो सबसे पहले हमारे पास आएगा कि Charge क्या होता है बच्चों। अब बताओ Charge क्या होता है? हाँ, Charge क्या होता है? जैसे बैटरी Charge है, हाँ, मोबाइल हमारा Charge हो गया, हालांकि मोबाइल Charge नहीं होता है, मोबाइल के अंदर लगी बैटरी Charge होती है, Charge हो गया, डिस्चार्ज हो गया। हाँ, एक नया बैटरी खरीद के लाए जो Charge होता है, एक पुराना बैटरी डिस्चार्ज होता है। तो ये Charge और डिस्चार्ज मत, डिस्चार्ज तो छोड़ो, Charge क्या होता है? हाँ, तो पांच सेकंड का टाइम दे रहे हैं, कमेंट में लिख दो Charge क्या होता है। One two three four five. अब बताओ Charge क्या होता है?
तो Charge से पर जाने से पहले तुम बचपन से सुनते आ रहे हो लेंथ, ब्रेथ, हाँ, मास, वजन। अब बताओ लेंथ क्या होता है, करो डिफाइन। What is length, लंबाई किसे कहते हैं? तो किसी भी चीज की लंबाई को, लंबाई को उस वही तो पूछ रहे हैं, लंबाई किसे कहते हैं? What is length. What is time, समय क्या है? What is मास, वजन क्या है? इन सब चीजों को बच्चों डिफाइन करना बड़ा मुश्किल काम है। ये सब बेसिक चीज है, बेसिक चीज, इसको आप डिफाइन नहीं कर सकते हैं, इसको आप डिफाइन नहीं कर सकते। जैसे कोई बोल दे वन के बाद टू ही क्यों आया, तो ये बेसिक है, इनको आधार बनाकर हम लोग गिनती सीखे हुए हैं कि एक के बाद दो, दो के बाद तीन, और ये बात सब लोग जान जाइए, इसके बाद यही रखना है ताकि कोई गलती ना करे। तो इनको बेसिक बनाए। उसी प्रकार से लेंथ क्या है, तो ये बेसिक चीज है। टाइम क्या है, मास क्या है, ये सब बेसिक चीज है, इसको डिफाइन करना बड़ा ही मुश्किल काम है। हाँ, इसको यूज करके आप दूसरा चीज डिफाइन कर सकते हैं, डिराइव कर सकते हैं, बट इसको, ये बेसिक चीज है, इसको आप डिराइव नहीं कर सकते हैं। इसको शुरू से लेकर चलना होगा कि क्या है, इसको कुछ तोड़ मरोड़ कर हम लोग भी डिफिनीशन बनाएंगे। What is charge. तो Charge तुम सोचो, यह भी सुना होगा कि Charge चीज क्या करती है, किसी दूसरे Charge को अट्रैक्ट करती है या फिर रिपेल करती है। तो अट्रैक्ट करती है या फिर उसको रिपेल करती है, धक्का देती है। तो ये अट्रैक्ट करना और रिपेल करना क्या हो गया, एक प्रकार से उसके ऊपर फोर्स लगाती है, जिसको हम लोग इलेक्ट्रिक फोर्स बोलते हैं। अब Charge के वजह से इलेक्ट्रिक फोर्स लगा, तो हम यह भी कर सकते हैं कि Charge क्या करता है, किसी अन्य Charge पर इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है। ओके, तो इस प्रकार से इसको सोच मोच के तोड़ मरोड़ कर एक डिफिनीशन बनाया जा सकता है कि। और सुनो, Charge कहाँ पाया जाता है? तो Charge किसी पदार्थ पर पाया जाता है, किसी मटेरियल पर, किसी सब्सटेंस पे। जैसे बैटरी में Charge होता है, तो बैटरी क्या है, बैटरी एक सब्सटेंस है, तो उसके ऊपर Charge है। हाँ, किसी चीज के ऊपर Charge है तो किसी चीज को बोल रहे हैं तो चीज क्या है, मटेरियल है, तो मटेरियल में Charge होता है। और मटेरियल में क्या होते हैं बच्चों, तो मटेरियल एटम, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन से बने होते हैं। यानी कि हमारा Charge जो है एटम पे होते हैं, यानी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन पे होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन से एटम बना और एटम से मटेरियल बना। तो इस प्रकार किसी मटेरियल के ऊपर, सब्सटेंस के ऊपर Charge आ जाता है। तो Charge के बारे में एक बनाएंगे हम लोग डिफिनेशन, लिखो इसको, Charge is an intrinsic intrinsic property of substance due to which due to which substance exert electric force on other substance। ठीक, Charge क्या है बच्चों? तो Charge किसी पदार्थ का वह आंतरिक गुण है, इंट्रिंसिक मतलब अंदर का गुण है। जैसे मास क्या है, मास एक अंदर का गुण है। किसी भी बॉडी का मास ज्यादा होता है कम होता है, तो मास क्या है डिफाइन करना मुश्किल है, इसको इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, अंदर का गुण बोला जाता है। ठीक है, तो charge is an intrinsic property of substance. किसी सब्सटेंस का अंदर का वह गुण है जिसके वजह से due to which substance exert electric force on other substance, जिसके वजह से वो पदार्थ किसी अन्य पदार्थ पे, अन्य सब्सटेंस पे इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है। और वो इलेक्ट्रिक फोर्स कैसा होगा, या तो अट्रैक्टिव होगा, या फिर या तो अगले को अट्रैक्ट करेगा या फिर उसको रिपेल करेगा। तो दो प्रकार से फोर्स लगा सकता है, या तो अट्रैक्शन या फिर रिपल्सन। ठीक है, अब सुनो, अट्रैक्शन और रिपल्सन तो मैग्नेट भी करता है। सोचो, मैग्नेट भी दूसरे मैग्नेट को अट्रैक्ट करता है या फिर पोलैरिटी चेंज कर दो तो रिपेल करता है। अब बताओ, तो मैग्नेट जो रिपेल करता है और अट्रैक्ट करता है उसको बोलते हैं मैग्नेटिक फोर्स। क्या बोलते हैं? Magnetic force. But जो सब्सटेंस इलेक्ट्रिक फोर्स लगा रहा हो, यानी कि उस सब्सटेंस के ऊपर Charge है और उसी Charge की वजह से वो सब्सटेंस इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है। कुछ नहीं समझ में आया? तो Charge क्या है? किसी पदार्थ का इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है, सब्सटेंस का अंदर का गुण है, जिसके वजह से किसी अन्य Charge सब्सटेंस पे वो फोर्स लगाता है। कौन सा फोर्स लगाता है? तो इलेक्ट्रिक फोर्स। फोर्स भी बहुत प्रकार का, इलेक्ट्रिक फोर्स अभी बताया, मैग्नेटिक फोर्स, एक होता है ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्यों होता है? तो वो मास के कारण लगता है। बॉडी के पास मास है तो वो दूसरे मास को अट्रैक्ट करता है। ग्रेविटेशनल फोर्स केवल अट्रैक्ट करता है एंड इलेक्ट्रिक फोर्स अट्रैक्ट भी करता है, रिपेल भी करता है। कब अट्रैक्ट करेगा, कब रिपेल करेगा, इसको अभी हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। ठीक है, तो Charge को क्या लिखोगे? It is an intrinsic property of substance due to which substance exert electric force on other substance. Okay, इसको किस तरह से दिखाओगे? तो it is denoted by Q या फिर स्मॉल क्यू। तो इसको डिनोट करने के लिए हम Q का प्रयोग करेंगे। जैसे लेंथ को डिनोट करने के लिए L का प्रयोग करते हैं, मास को डिनोट करने के लिए M का प्रयोग करते हैं, समय टाइम को डिनोट करने के लिए T का प्रयोग करते हैं। उसी प्रकार किसी बॉडी के ऊपर Charge होगा तो उस Charge को डिनोट करने के लिए हम लोग Q का प्रयोग करेंगे, कैपिटल Q का या फिर स्मॉल q का, दोनों में से किसी एक का या फिर दोनों का यूज करेंगे। ओके, इसका एस आई यूनिट क्या होता है? Charge का एस आई यूनिट कूलम्ब होता है, C O U L O M B, coulomb, जिसका सिंबल होता है C। Okay, C से इसको दिखाया जाता है कूलम्ब। ओके, और क्या है बच्चों, तो Charge स्केलर क्वांटिटी है, it is scalar it is scalar quantity quantity ठीक है। ओके, यूनिट की बात करें तो इसका यूनिट कूलम्ब होता है, ऐसा यूनिट है। और भी दो यूनिट है, एक इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट और एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट। तो इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट क्या होता है, तो देखो one coulomb equal to three into ten to the power nine E S U, ये इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट हुआ, इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट ई एस यू। तो एक कूलम में तीन गुना दस के पावर नौ इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट होता है। और एक होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कितना होता है भाई, तो समझो एक ई एम यू, एक ई एम यू एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट में तुम्हारा हो जाएगा three into ten to the power ten E S U. एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट में तीन गुना दस के पावर ई एस यू। अब सोचो तीन गुने दस के पावर नौ को एक कूलम बोलते हैं, तो तीन गुने दस के पावर दस को कितना कूलम बोलेंगे? इसमें पावर नौ है और यहाँ पावर दस हो गया, यानी दस से मल्टीप्लाई हुआ है, यानी कि एक ई एम यू तुम्हारा हो जाएगा दस कूलम, दस कूलम। और यहां से कोई तुमसे पूछ दे एक कूलम कितना होगा, तो एक कूलम इक्वल टू तुम्हारा हो जाएगा, इधर टेन इधर आ जाएगा तो one by ten E M U.
तो ये तुम्हारा इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट हो गया। एक कूलम में तीन गुने दस के पावर नौ, तीन गुने दस के पावर आठ मत लिखना, वो लाइट की स्पीड है, याद है ना। तीन गुने दस के पावर नौ ई एस यू। और एक कूलम में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कितना होता है तो one by ten E M U, one by ten E M U, ठीक है ना, ओके ठीक है। ई एम यू का दस से भाग दोगे तो एक कूलम आ जाएगा, क्योंकि एक ई एम यू दस कूलम के बराबर है। तो इसको नोट करो, फिर आगे की ओर देखते हैं हम लोग। चलो कर लिए नोट, कर दे रहा अब इसको इरेज कर दे। तो Charge बच्चों क्या है, किसी पार्टिकल का, पदार्थ का, सब्सटेंस का अंदर का वह गुण है जिसके कारण सब्सटेंस किसी अन्य सब्सटेंस पे, किसी अदर सब्सटेंस पे वो क्या करता है, इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है, ठीक है। और वो फोर्स कैसा हो सकता है, तो या तो अट्रैक्टिव हो सकता है या फिर रिपल्सिव हो सकता है, दोनों हो सकता है, ठीक है, ओके। तो अब जो है Charge को, जैसे तुमने सुना होगा, ये पॉजिटिव Charge, ये नेगेटिव Charge, आज सुना हो ना बैटरी का प्लस है ये माइनस है, तो प्लस और माइनस ये क्या होता है, तो प्लस और माइनस जो बैटरी का तुम बात करते हो सेल का, कि प्लस है ये माइनस है, वो टर्मिनल होता है और वहां पे तुम्हारा पोटेंशियल होता है, क्या होता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है। बट वो प्लस माइनस से तुम कंफ्यूज मत होना Charge के लिए। तो Charge भी हालांकि दो प्रकार के होते हैं, एक पॉजिटिव Charge और एक निगेटिव Charge. पॉजिटिव Charge किसको बोलते हैं, निगेटिव Charge किसको बोलते हैं, सब देखा जाएगा। तो जैसे मान लो हमारे पास शुरू शुरू हम चले गए आज से बहुत साल पहले, हाँ सौ पाँच सौ साल पहले जब Charge का खोज हुआ था, हालांकि बहुत पहले हुआ था। तो Charge का खोज हुआ था तो आदमी को कैसे पता चला कि ये प्लस है ये माइनस है? हाँ, सोचने वाली बात है ना। आज जिसको तुम प्लस Charge बोल रहे हो, हो सकता है वो माइनस है, हाँ आज जिसको तुम माइनस बोल रहे हो, हो सकता है वो प्लस है। तो ये वही बात हो गई कि वन के बाद टू क्यों आया, पहले टू फिर वन आता, इस तरह से गिनती होता है। तो भाई जो पहले गिनती बना गया वो बना गया, उसी को सबको फॉलो करना है। तो पहले मान लो कोई हमारे पास Charge था, है। तो Charge था, एक Charge मिला, एक दूसरा Charge हमको मिला, एक Charge इसको हमने मान लिया कि ये मेरे पास रहेगा जब भी। अब जो भी Charge मिलेगा उससे हम पता लगाएंगे कि वो प्लस है कि माइनस। किससे पता लगाएंगे? तो इसी Charge से पता लगाएंगे, ये मेरे पास रहेगा। अब जो भी Charge मिलेगा उसको यहाँ पे लाएंगे, यदि इस Charge से अट्रैक्ट हो गया तो उसको बोलेंगे कि वो माइनस Charge है। ये एक्सपेरिमेंट है। और यदि दूसरा Charge कोई ढूंढ के लाए, वो इससे रिपेल हो गया, दूर भाग रहा है, तो उसको बोल देंगे हम प्लस Charge है। तो इस प्रकार से कॉन्सेप्ट बनाया जा सकता है। Charge को देखा गया कि एक Charge मिला, रख लिए, दूसरा Charge मिला, इसके पास लाए तो अट्रैक्ट कर गया, बोले ओ दो Charge एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। फिर एक और Charge मिला कहीं हमसे, उसको यहां पे लाए तो वो भी अट्रैक्ट कर गया, हाँ ठीक है ठीक है, दो Charge एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, पता चल गया। बट ऐसे ही एक समय ऐसा आया कि तीसरा Charge मिला, उसको इसके पास लाए और जैसे ही छोड़े तो भाग गया। अब मेरा दिमाग घूम गया, ये लो दो Charge कब से अट्रैक्ट करते, ये Charge क्यों भाग गया, सोचने लगे। फिर दूसरा खोजे, अच्छा वो अट्रैक्ट कर गया, ठीक है अट्रैक्ट कर गया, वो भाग गया था, ये दिमाग में टेंशन है, एक भाग गया था। फिर ऐसे ही करते करते Charge बहुत सारा लाए, तो बाद में पता चला कि कुछ Charge इसके पास आके अट्रैक्ट हो जा रहे हैं और कुछ कुछ भाग जा रहे हैं। अब दिमाग को कंफ्यूज ना करते हुए हम क्या बोलेंगे कि जो अट्रैक्ट हो जा रहा था उसको बोल देंगे कि ये निगेटिव Charge है, और जो भाग जा रहा था इससे दूर उसको बोल देंगे पॉजिटिव Charge है। ठीक है, समझ में आया कि जो इससे अट्रैक्ट हो गया उसको हम नेगेटिव बोल देंगे, और जो इससे भाग गया, दूर भाग गया इससे, उसको हम लोग बोलेंगे कि वो पॉजिटिव Charge था। ठीक है, अब इस Charge को रखते हैं साइड में, ठीक है, साइड में रख दिए। अब जो भाग जो अट्रैक्ट हो गया था उसको पकड़ के लाए, ये नेगेटिव Charge था, और जो भाग जा रहा था उसको भी पकड़ के लाए, पॉजिटिव Charge उसको बोले थे। अब जो नेगेटिव Charge और इस पॉजिटिव Charge को दोनों को पास बनाए तो फिर से अट्रैक्ट हो गया। अच्छा, नेगेटिव और पॉजिटिव अट्रैक्ट करता है, ठीक ठीक ठीक। फिर क्या किया, नेगेटिव और एक और नेगेटिव उठा के लाए, देखे तो ये रिपल्सन हो गया। अब रिपल्सन हो गया तो बोलो क्या बोलेंगे कि भाग गया तो ये पॉजिटिव Charge है। अभी जो हमने टेस्ट Charge एक रखा हुआ था उससे तो पता लगाया कि ये नेगेटिव Charge था, अब कैसे बोल दोगे पॉजिटिव है। इसी प्रकार से पॉजिटिव Charge इधर से लाए और एक और पॉजिटिव लाए, दोनों को पास में लाए तो दोनों भागने लगे। अब क्या बोलोगे, हाँ, तो इस प्रकार से कंसेप्ट बनाया गया कि देखिए Charge दो प्रकार के होते हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, और same same charge negative negative आएंगे तो भाग जाते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव आएंगे तो भाग जाएंगे, और पॉजिटिव एक निगेटिव आते हैं तो अट्रैक्ट होते हैं। तो ऐसा कहानी बनाया गया था और उसी कहानी के आधार पर हम लोग डेरिवेशन और जो भी करते हैं किया जाता है। तो Charge हमने पढ़ लिया, जो भी हम कहानी सुनाए अभी उसका बुक से कोई लेना देना नहीं है, कहीं आपको मिलेगा नहीं कि ऐसा ऐसा एक्सपेरिमेंट हुआ था, ये खुद की मनगढ़ंत कहानी थी, पहले बता देते, बट इसके आधार पे अब आपको समझ में आ गया कि Charge पॉजिटिव और नेगेटिव से क्या मतलब है। तो Charge पॉजिटिव है और Charge नेगेटिव है, भाई दोनों Charge है, हाँ, उनका नेचर अलग अलग है। यदि किसी तीसरे Charge के पास ले जाइएगा, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक अट्रैक्ट होगा तो दूसरा रिपेल होगा, ठीक है। यदि किसी तीसरे के पास लेके जाएगा, ये यदि अट्रैक्ट होता है तो ये रिपेल होगा। यही हमारा कहने का अर्थ था। तो charge can be classified into two types. Charge को दो प्रकार से आप बांट सकते हैं, पहला पॉजिटिव Charge और दूसरा निगेटिव Charge. अब पॉजिटिव नेगेटिव कहने का तात्पर्य हमारा है उसका नेचर से मतलब है। यहां लिख लो, positive and negative sign represent the nature of charge, ठीक ना। अब कोई तुमसे दे दे प्लस ट्वेंटी कूलम और माइनस फोर्टी कूलम, Charge का यूनिट कूलम होता है, अभी हमने पढ़ा, तो प्लस ट्वेंटी कूलम और माइनस फोर्टी कूलम दोनों में कौन बड़ा है, तो क्या बोलोगे sir plus twenty minus forty से बड़ा होता है, इसलिए प्लस ट्वेंटी कूलम बड़ा हो जाएगा, तो ये तुम्हारा गलत हो जाएगा। क्योंकि हमने बताया Charge क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। तो Charge क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, तो इससे माइनस प्लस का लेना देना है, बट ये माइनस साइन यहाँ पे आपको डायरेक्शन नहीं बता रहा है, माइनस साइन आपको नेचर बता रहा है, क्या बता रहा है? नेचर बता रहा है कि ये बीस कूलम का Charge यदि मान लो हम यहाँ पे प्लस Charge एक रख दिए, बीस कूलम को इसके पास लेकर आएंगे तो ये इससे रिपल्सन होकर दूर भागेगा, तथा चालीस कूलम के जब इसको लेकर आएंगे तो ये अट्रैक्ट हो जाएगा। ये माइनस और प्लस क्या बता रहा है कि कौन अट्रैक्ट होगा कौन रिपल्सन होगा। यदि कोई निगेटिव Charge लेकर आए तो ये रिपल्सन हो जाएगा चालीस कूलम का और इस Charge का अट्रैक्शन हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस ये माइनस। तो same charge repel each other, opposite charge attract each other. तुम थंबनेल पे भी इसको देख सकते हो, हमने लगा के रखा हुआ है। तो यहाँ पे तुमको negative positive and negative sign जो है Charge का, वो नेचर बताता है, उसको मैग्नीट्यूड से कोई लेना देना नहीं। जब भी दो Charge की तुलना करना होगा कि कौन Charge ज्यादा है कौन Charge कम है, तुमको उसके सामने लगे चिन्ह को हटा कर देखना होगा। समझ में आया? तो यहाँ पे बीस coulomb minus forty coulomb, minus forty coulomb बड़ा है, ठीक है, ये तुम्हारा बड़ा हो जाएगा। तो जब भी Charge को कंपेयर करना होगा कि कौन Charge ज्यादा है कौन Charge कम है, तो उसके सामने लगे साइन को हटा दो। अब जिसका मैग्नीट्यूड ज्यादा वो ज्यादा। साइन क्या बताता है? साइन उसका नेचर को बताता है कि यदि दूसरे Charge के पास ले जाइएगा तो ये दोनों Charge अट्रैक्ट होंगे या रिपेल होंगे, उस क्वालिटी को बताने के लिए पॉजिटिव नेगेटिव लगाया जाता है। ठीक है, ओके, नोट करो इसको। ओके, ठीक है सर। Charge इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है जिसके कारण कोई सब्सटेंस अन्य सब्सटेंस पे, अदर सब्सटेंस पे इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है, और यह दो प्रकार के होते हैं, पहला पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव। अब सवाल यह है कि भैया ये Charge हमको मिलेगा कहाँ? हाँ, मिलेगा कहाँ, ये सवाल आ जाता है। तो सुन लो, Charge कहाँ मिलेगा? तो Charge किसके ऊपर होता है? सब्सटेंस के ऊपर होता है। सब्सटेंस किससे बना होता है? तो प्रत्येक सब्सटेंस एटम से बना होता है। एटम किससे बना होता है? तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से बना होता है। केमिस्ट्री में पढ़े होंगे, एटम जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से बना होता है। ठीक है, तो ये Charge तुमको इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन पर मिलेंगे, न्यूट्रॉन पर नहीं होता है। ठीक है, न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है। ठीक है, इसको भी तुम थंबनेल पर देख सकते हो। तो अब बारी आ गई कि ये Charge हमको मिलेगा कहाँ। तो Charge आपको बेसिक के पास जाइए। बेसिक मतलब जहां आधार होता है।
किसी घर को बनाया जाता है तो उसका आधार क्या होता है? तो किसी घर को बनाया जाता है तो उसका आधार उसका नींव होता है। तो आप नींव के पास जाइए, आपको हर चीज का आधार मिलेगा। तो Charge का आधार कहाँ मिलेगा? Charge किसी पदार्थ पे होता है। पदार्थ का नींव क्या है बच्चों? तो पदार्थ का नींव एटम से बना है। एटम किससे बना है? तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से बना है। यानी कि Charge तुमको इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे मिलेंगे, ठीक है। तो charge are charge are charge are found on fundamental particle, fundamental particle, fundamental particle आधारभूत कण होते हैं इनसे। अब इसका कोई आधार नहीं, इलेक्ट्रॉन से छोटा अब तुमको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक ना। हालांकि खोज किया गया है क्वार्क मॉडल से, बट वो प्रैक्टिकली हमारे लिए लैब में संभव नहीं है, इसलिए सबसे छोटा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ही अब तक चलते आ रहा है। Charge are found on fundamental particle of substance, that is electron and proton. Neutron पर बच्चों Charge नहीं होता है, न्यूट्रॉन पर Charge जीरो होता है, कुछ Charge नहीं होता है। तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन पर मिलता है। अब सुनो, एटम का स्ट्रक्चर देखोगे, इस तरह से प्लस बनाया जाता है और बाहर ऑर्बिट होते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। पहले ऑर्बिट में दो, दूसरे में आठ, तीसरा में आठ, चौथे में अठारह, इस तरह पढ़ा ना। के एल एम एन है दो आठ आठ अठारह। नहीं पढ़े हो तो पढ़ो। तो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसमें घूमते रहते हैं एटम में न्यूक्लियस के चारों ओर। न्यूक्लियस में क्या होता है बच्चों? तो न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन होते हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव Charge होता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव Charge होता है। प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव Charge होता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव Charge होता है। इसलिए इलेक्ट्रॉन के टॉप पे इस तरह से माइनस लगा दिया जाता है और बीच में होता है प्रोटॉन एक साथ सब, इसलिए सीधा प्लस लिख दिया जाता है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव Charge होते हैं। तो आपको Charge कहाँ मिलेंगे? तो न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन पे मिलेंगे, ठीक है। तो लिख लिया जाए इसको, Charge ऑन न्यूट्रॉन आपको जीरो हो जाएगा, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई Charge नहीं होता है।
Charge on proton आपको one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, charge का यूनिट कूलम होता है, तो one point six into ten to the power minus nineteen, minus nineteen यानी टेन का पावर प्लस नाइनटीन हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो इसका मतलब यह नहीं है कि ये Charge नेगेटिव है, पॉजिटिव Charge है। माइनस नाइनटीन नीचे इस तरह से लिख सकते हो वन पॉइंट सिक्स और नीचे टेन को पावर प्लस नाइनटीन। हालांकि ये बहुत छोटा सा Charge है जो कि प्रोटॉन के ऊपर होता है, तो इसको याद रखना है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। Okay, charge on electron, electron के ऊपर कितना Charge होता है? तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर भी one point six into ten to the power nineteen coulomb ही होता है। तो फिर अंतर क्या है? अंतर यह है कि प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव Charge और इलेक्ट्रॉन के ऊपर निगेटिव Charge. हाँ, तभी तो जितना, अब एटम के अंदर क्या होता है, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, और जितना प्रोटॉन उतना इलेक्ट्रॉन होता है, पता है तुमको। तो जितना प्लस Charge उतना माइनस Charge एटम के ऊपर होता है, इसीलिए तो एटम क्या होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। जितना प्लस उतना माइनस, न्यूट्रल हो जाता है। न्यूट्रल होने का मतलब यह नहीं कि उसके ऊपर Charge नहीं है, न्यूट्रल होने का अर्थ यह है कि जितना प्लस Charge उतना माइनस Charge एटम के अंदर है, ठीक है। इसलिए किसी सब्सटेंस को आप छूते हैं तो उसके ऊपर आपको क्या लगता है, करंट लगता है, Charge झटका लगता है, नहीं लगता। क्यों? क्योंकि जितना नेगेटिव Charge उतना पॉजिटिव Charge इसमें है, तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। न्यूट्रॉन के ऊपर कोई Charge नहीं होता है। बात कर लो, अभी आया है तो मास को भी देख लिया जाए, ये तो Charge हो गया, ठीक है। मास कितना होता है, तो मास ऑफ न्यूट्रॉन कितना होता है, तो one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. सोच लो कितना छोटा हो गया, माइनस ट्वेंटी सेवन यानी समझ में आ रहा, एक पर सत्ताईस जीरो से भाग दो इसको। Mass of proton equal to one point six six into ten to the power minus twenty seven K G, ठीक है। Mass of electron equal to Nine point one into ten to the power इसका होता है माइनस थर्टी वन के जी। ये और छोटा हो गया, लग रहा है कि बड़ा हो गया लेकिन छोटा हो गया। इसका क्या होगा, बाटा में सत्ताईस चार इक्कीस, चार जीरो और बढ़ गया, ठीक ना, दस हजार और से भाग देना पड़ेगा। तो इलेक्ट्रॉन का मास बहुत कम होता है, इसलिए प्रोटॉन के मास से ही हम लोग एटॉमिक मास निकालते हैं किसी एटम का। केमिस्ट्री की बात है, फिजिक्स में तुमको Charge पढ़ना था, तो Charge क्या होता है एक बार रिकैप कर दिया जाए। Charge क्या होता है, charge is a intrinsic property of substance, ठीक है, जिसके वजह से वह किसी दूसरे सब्सटेंस पे इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है। और Charge कितने प्रकार, इसका ऐसा यूनिट कूलम्ब होता है, इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट ई एस यू, जिसका वैल्यू कितना होता है तो वन कूलम्ब बराबर three into ten to the power nine होता है, ठीक है। एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट होता है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट कितना होता है तो one coulomb equal to one by ten E M E M U, ठीक है, यानी एक ई एम यू में दस कूलम्ब होता है। ओके, ये Charge क्या होते हैं तो पॉजिटिव नेगेटिव दो प्रकार के होते हैं, और ये पॉजिटिव नेगेटिव से हम साइन जो लगा हुआ होता है उससे हम नेचर को देखते हैं। पॉजिटिव है तो किसी दूसरे Charge के पास ले जाने से ये अट्रैक्ट करेंगे कि रिपेल करेंगे, इस चीज को बताता है, ना कि पॉजिटिव नेगेटिव से आप बड़ा छोटा बता बता सकते हैं। तो पॉजिटिव नेगेटिव उसके साइन यानी नेचर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक। यदि दो Charge को तुलना करना हो, कंपेयर करना हो कि कौन Charge बड़ा है, कौन Charge छोटा है, कौन Charge ज्यादा है, कौन Charge कम है, तो उसके सामने लगे साइन को आप हटाकर या ढककर या जो कुछ भी समझो, साइन पर ध्यान नहीं देना है। उसके बाद जो बड़ा है सो बड़ा है, जो छोटा है सो छोटा है। ओके, अब कहाँ पाए जाते हैं तो बेसिकली ये फंडामेंटल पार्टिकल किसी पदार्थ के क्या होते हैं, पदार्थ एटम से, और एटम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से बनाते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अंदर न्यूक्लियस के अंदर होते हैं और इलेक्ट्रॉन गोल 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 बाहर घूमते रहते हैं, पता है। तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के ऊपर ये मौजूद होते हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के ऊपर। इलेक्ट्रॉन के ऊपर Charge कितना होता है तो वन पॉइंट, इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Proton के ऊपर plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और न्यूट्रॉन के ऊपर Charge नहीं होता है, ठीक है। तो यहां से तुम यह भी देख सकते हो तीनों के पास मास है, यही फंडामेंटल क्वांटिटी है, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन तीनों के पास मास है और Charge दो ही के प्रकार है, दो ही के पास है। तो यहां से इसको मिटा दे रहे हैं, तुम पहले इसको नोट करो।
यहाँ पे coulomb minus twenty seven K G. तो देखो न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन। न्यूट्रॉन के पास मास है, प्रोटॉन का मास है, इलेक्ट्रॉन का मास है, न्यूट्रॉन के ऊपर Charge नहीं है, इसके ऊपर Charge है, इसके ऊपर Charge है। तो देखो यह संभव है, क्या संभव है कि किसी पार्टिकल के पास मास हो तो उसके पास Charge हो जरूरी नहीं है। ध्यान से सुनना, पार्टिकल के पास मास हो, मास तो Charge भी हो जरूरी नहीं है। जैसे न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के पास क्या होता है, मास होता है, Charge नहीं होता है। बट इसका उल्टा सही नहीं है। यदि किसी पार्टिकल के पास Charge है तो उसके पास मास होगा, इसकी फुल गारंटी है। समझ में आया? यदि किसी पार्टिकल के पास Charge होगा तो या तो वो इलेक्ट्रॉन होगा या फिर प्रोटॉन होगा। Charge कहाँ पाए जाते हैं? इलेक्ट्रॉन पे, प्रोटॉन पे। तो यदि पार्टिकल के पास Charge है तो उसका मास जरूरी है कि होगा, मास होगा ही होगा। Charge कहाँ मिलेगा? इलेक्ट्रॉन पे या फिर प्रोटॉन पे। तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों का मास होता है, बट जरूरी नहीं है कि मास है तो Charge होगा ही होगा। न्यूट्रॉन का देख लो, मास है बट Charge जीरो। तो particle can have mass without charge, particle के पास मास हो सकता है बिना Charge के, बट इसका उल्टा सही नहीं, but its converse is not true. A particle can not have charge without mass. Okay, particle के पास मास होगा तो Charge जरूरी नहीं है, बट Charge है तो मास जरूरी है। मास होगा ही होगा क्योंकि Charge इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का मास होता है। तो इसको नोट कीजिए आप लोग, हो गया नोट। तो ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। आज हमने क्या पढ़ा, Charge क्या है, कितने प्रकार के होते हैं और कहाँ पाए जाते हैं। ठीक है, कल इसका और प्रॉपर्टी हम लोग देखेंगे अगले लेक्चर में कि Charge की प्रॉपर्टीज क्या है, उन सब चीज़ों को हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। यदि दो अपोजिट Charge आ गए तो अट्रैक्ट करते हैं, दो सेम Charge हो गए तो रिपेल करते हैं। एटम का Charge, नेट Charge जीरो होता है, पूरे यूनिवर्स का नेट Charge जीरो होता है। और किसी बॉडी को Charge करना होगा तो हम क्या करेंगे, इस चीज को हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे और Charge की गिनती करेंगे, क्वांटाइजेशन ऑफ Charge पढ़ेंगे, फिर हम लोग करंट के पास जाएंगे। ओके, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, तब तक के लिए ऑल the very best, पढ़ाई करते रहो बच्चों, ठीक है, thank you.